Hey guys, welcome back to my YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि जो भी आप चीज़ Printer में प्रिंट करते हैं तो बहुत बार ऐसा होता है कि आपका Paper जो है वो अंदर ही फंस जाता है, हमारा प्रिंट होके बाहर नहीं निकल पाता है। तो उसके लिए आपको हम बताने वाले हैं कि Paper फंसे हुए Paper को हम इस पर इसे आसानी से कैसे निकाल सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है गाइस, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड न्यू अपडेट पाने के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो जैसा कि आप सामने में देख सकते हैं, ये हमारे पास एचपी का हमारे पास Printer मिल जाएगा। इसका वीडियो आपको बता दें तो मैंने इसका फंक्शन, फुल फंक्शन भी आपको बता रखा है, वो आपको आई बटन में या फिर उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, इसका वीडियो जाके उसे देख सकते हैं। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं कि अगर आपका Paper फंस जाए कहीं तो उसको हम कैसे आसानी से निकाल सकते हैं घर पे ही। तो सबसे पहली बात, ये दो दो तरीका होता है निकालने के लिए। कभी आपका जो Paper है वो सामने में आप जैसे आप देख पा रहे हैं तो इसको आप खोलेंगे तो यहाँ से आप जैसे ही ओपन करेंगे और अंदर में हमारा ये जो आप देख पा रहे हैं तो यहाँ पे हमारा जो Paper है वो फंसा रहेगा। तो ये ये फर्स्ट वाला खोलने के बाद ये जो हमारा है इसको भी आप खोलेंगे तो यहाँ पे आपका जो Paper है वो फंसा रहेगा। तो किसी भी चीज़ से, नुकीली चीज़ से आप इसको आसानी से निकाल सकते हैं। धीरे धीरे निकालना है, नहीं तो आपका जो भी अंदर का कुछ है, कुछ सिस्टम फेल भी हो सकता है। तो आराम से आपको निकालना है। तो फर्स्ट चीज़ ये है कि आपको यहाँ पे Paper फंसा रहेगा। अगर बाई चांस आपको यहाँ पे Paper नहीं फंसा है तो पीछे में अगर आपको आगे में Paper नहीं फंसा है तो यहाँ पे में आप देख सकते हैं ये जो हमारा वाइट कलर का दिख रहा है ना, यहाँ पे इसको आसानी से इसको ओपन करना है। तो ये जो हमारा ओपन हो चुका है, सामने से आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपका जो Paper है वो फंसा रहेगा। तो यहाँ पे ज़्यादा आगे वाला थोड़ा सा इजी था, लेकिन पीछे वाले में आपको थोड़ा आसानी से थोड़ा करना होगा। कोई भी नुकीला चीज़ लेके आपको यहाँ से निकाल लेना है, निकल जाएगा धीरे धीरे, आप बस निकालिएगा, फिर इसको ऐसे बंद कर देना है। तो गाइस दो तरीके हैं आपका जब भी कोई Paper फंस जाए तो एक तो पीछे से आपका और एक दूसरा आपको आगे से निकाल लेना है। तो यही दो तरीका है, इसके अलावा आपका Paper कहीं भी नहीं फंसने वाला है। तो आप इसे घर पे ही आसानी से Paper को निकाल सकते हैं। तो गाइज़ ये है हमारा आज का वीडियो, इसमें मैंने आपको Paper निकालना बताया। तो इसमें अगर कोई डाउट हो, इससे रिलेटेड आपको कोई क्वेश्चन वगैरह करने हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं, या फिर आपको कमेंट में रिप्लाई ना मिले तो अबाउट में मेरा इंस्टाग्राम लिंक है, आप मुझे इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं। वहाँ अगर कोई भी क्वेश्चन करते हैं तो मैं ईजिली रिप्लाई दे दूँगी। चलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Bye bye.